असलाम वालेकुम डियर स्टुडेंट्स वैलकम एक्सपी अकेडमी डॉट कॉम जहां पर आप स्टेप पाइस स्टेप्स थ्रीडी स्टूडियो मैक्स उर्दू जबान में सीख रहे हैं अब इस लेसन के अंदर में आपको कुछ टिप्स बताने वाला हूँ स्टेप्स के मतालग means के हमारा ये लास्ट लेसन आगे continue है इसी का ये पार्ट दुस्तर आप इसे कह सकते हैं इसमें हम लोग देखते हैं कि जब हम लोग 3D मैक्स की पर काम कर रहे होते हैं हमें selection के लिए क्या करना चाहिए अब बहुत ज्यादा पहजीदा आपको प्रोजेक्ट होता है जिसके अंदर बहुत ज्यादा आपके objects होते हैं अब उनमें से आप एक ऐसे object को क्लिक करना चाहते हैं जिसकी आपने selection बड़ी मुश्कल से बनाई है अब अगर आप उसको बार-बार आपको select करना पड़ता है फिर उसके पर काम करना पड़ता है क्यों नहीं हम उसको lock कर दें lock करने से ही होगा अगर आप दाइंबाइंग क्लिक करेंगे तो वह आपकी selection खतम नहीं होगी जस्ट आपका 100% focus उसी काम पर रहेगा ठीक है और इसी तरह से अगर हम हमारे पास तुमाँ पर अगर आपके तुमाँ चीज़ें select हो चुकी है बहुत ज़्यदा चीज़ें अब आ अगर आप दाइंबाइंग के क्लिक करेंगे आपको शायद ये problem हो अगर मैं दाइंबाइंग क्लिक करोगा तो let's say के नीचे मेरा floor है वो select हो जाएगा तो उसको deslect कैसे करना है और इसी तरह से आप ये चाहते हो कि आपके पस scene के अदर कुछ दो तीन objects है जो select नहों बाकि त lesson के अदर देखना है basically ये हमारा tips और trick का lesson है देखें मैंने already यहाँ पर कुछ अपने पास object create कर दिये हैं मैंने आपको पैलेवल lessons के अदर दाया था एक हमारे पास method होता है control A mean आपने select कर दिया अब problem ये है कि अगर मैं इसको दाइबाइं कहीं क्लिक कर देता हूँ मिसाल के तोर पर मैं इसको यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ देखें यह object मैं रहा क्लिक हो गया जबकि मैं यह नहीं चाहरा था कि मेरे पास की क्लिक हो ठीक है आपको यहाँ पर spacing area दिखाई दे रहा है मुफ्तलिफ जगह पे आप कह रहे हैं हमने इदर क्यों नहीं क्लिक किय इसका पर क्यों नहीं क्लिक किया इसे भी क्लिक क्यों नहीं क्लिक किया तुमाँ आपके एक्जेंपल देना चाहरा हूँ अब अगर आपके पास तुमाँ object selected है इनको unsled कैसे करना है बगयर के इन क्लिक किये control A आपके पास क्या करता है तुमाँ object को select कर देता है और अगर आप control D प्रेस कर देते हैं इससे क्या होदा है D select हो जाता है control A से क्या होगा control A आपके पास select all हो जाता है again control D आपके पास D select हो जाता है ठीक है तो यह आपके पास एक method है दुसरा आपके पास तरीका क्या है तो उसके लिए आप दौरा से selection करेंगा आपका बहुत time वेस्ट होगा क्यों आप simple इसे control A प्रेस कर दें control A क्या करता है inverse selection कर देता है जो चीज़े आपने select की हुई है उनको क्या कर देगा आपके पास unslect कर देगा बाकि तुमाँ scene के objects को select कर डालेगा ठीक है अगें देखे अब अगर आपके पास तुमाँ जिसे selected है बहुत सरी आपके पास कुछ जिसे selected नहीं है तो फिर भी आप control A लगाए फिर उसको उल्टा ले जाएगा ठीक है अब दो object selected है just again control A लगा देता हो तो देखें क्या होगा आपके पास तुमाँ जिसे selected हो चुकी है मास होए दो टी आगे की तरफ निकलेंगे हमें चोटे-चोटे objects बनाके एक objects को बनाना पड़ेगा चोटे-चोटे-चोटे objects की मदद से अब वो जब आपके पास मफ्तलिफ pieces of objects को आप select कर देते हैं अब next time आपको 12 second की selection चाहिए हो दी है तो उसलिए फिर आपको problem face आ जा सकती है हाँ इससे दो two parts है first करें आपको यह दो target चाहिए थे आपने बड़ी मुश्कल से इसको select किया अब करना क्या है आपको just अपने keyboard से space लगा देंगे जैसी space लगाएंगे आप देखें यहाँ पर यह आपको lock नज़रा रहा है यह lock हो जाएगा देखेंगा मैंने space लगाया तो आप देख extra object इसमें से minus कर सकते हो अब क्या होगा अब basically यहां की पास एक बहुती outstanding use है इसकी तरह आप देखें आप अपनी मर्जी से इसके पर selection के बाद जो भी आपका target था let's आप से move करना चाहरे हो whatever जो भी आप से करना चाहरे हो आप इसको easily यहां पर done कर सकते हैं तो इस तरह से अगर आपको 12 से selection को खतम कर दे रहा है यह जो lock इसको खतम करना चाहते हैं दो method है यह तो आप again space press कर दे space press कर दिया क्योंग आपके पस selection भी रहेगी और नीचे से lock भी खतम हो जाएगा आप click करें तो आपके पस देखी है unclick हो चुका है अगर आप कहते हो नहीं आप again से shift press क क्या है control A control से select all हो जाएगा और आपका यह lock भी खतम हो जाएगा तो अब मैं इसमें आपको recommend क्या करूँगा selection के लिए जब भी आप काम करेंगे आगे जाकर हम जो भी काम करेंगे उसमें हमें जो भी object slide करना होगा उसको selection देगे हम उसको lock कर देते हैं lock कर देने के बाद यह दो था आज हमारा एक चोटा सा lesson इसको में tips और trick कहता तो dear students इंशालला next lesson के अदर फिर हाजर होते हैं मजीद मालूमात और update के साथ उस तक लिए मैं आपसे एजाज़त चाहूंगा dear students अगर आपको इन videos की complete DVD questions चाहिए तो please visit करें please visit करें हमारी website www.xpacademy.com या call करें 0343 90 901 7779 पे dear students xpacademy.com आपको तुआं computer courses की training step 5 steps उर्दु में provide कर रहा है at the end में जिब आप course कोई clear कर लेते हैं आपको एक certificate विशु किया जाता है जिसकी hot copy बजरिया DCS आपके अपता है address के अपताबकाव को बेई दी जाती है students अगर आपका कोई भी question कभी problem कभी मसता है तो please call करें 0343 901 779 पे email करें xpacademy.com स्काइप पे join करें हमारा स्काइप का ID है xpacademy और हमारा facebook का भी ID है xpacademy तो मुझे अपनी दौा में याद रखेगा अगर मेरे अल्ला ने चाहा तो इन्शालला ताला next lesson ने फिर आजर होता हूँ कुछ नहीं मालूमात और update के साथ उस जाओंगा अल्ला हाफिज असलाम वालेकम